आप देख रहे हैं हेडलाइंस डेली HD NEWS.
Bharat में कोरोना की दूसरी लहर ने काफी तबाही मचाई है। मास्क, सैनिटाइजर एवं सोशल डिस्टेंसिंग से कोरोना संक्रमण से बचाव तो हो सकता है, किंतु वैक्सीन लगवाने के बाद व्यक्ति को कोरोना के गंभीर संक्रमण के प्रभाव से बचाया जा सकता है। इसी को ध्यान में रखते हुए मानव सेवा परमो धर्म की भावना से दिव्य ब्रह्म सेवा संस्थान द्वारा गांधीनगर क्षेत्र में पिछले तीन माह से सतत रूप से वैक्सीनेशन शिविर चलाया जा रहा है। इस शिविर के माध्यम से बड़ी संख्या में गांधीनगर के साथ ही आसपास के क्षेत्र के गाँव व कॉलोनी के लोगों ने भी वैक्सीन लगवाकर अपनी सुरक्षा मजबूत की। गांधीनगर सुपर कॉरिडोर के पास बोहरा कॉलोनी में रहने वाले दाऊदी बोहरा समाज के 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों का वैक्सीनेशन हो चुका है। वहीं 18 से 45 वर्ष की उम्र के लोगों में भी लगभग 60 प्रतिशत से अधिक लोग वैक्सीन लगवा चुके हैं। लॉकडाउन एवं कोरोना कर्फ्यू के दौरान जिला प्रशासन एवं पुलिस प्रशासन के अधिकारियों ने समय समय पर क्षेत्र के लोगों की काफी सहायता की है और उन्हें हमेशा कोरोना गाइडलाइन का पालन करने के लिए प्रेरित किया है। इसलिए मंगलवार को गांधीनगर बोहरा कॉलोनी स्थित बोहरा मस्जिद में दाऊदी बोहरा समाज द्वारा जिला एवं पुलिस प्रशासन का आभार मानते हुए अपर कलेक्टर राजेश राठौर, एडिशनल एसपी प्रशांत चौबे एवं थाना प्रभारी संतोष यादव का सम्मान किया गया। इस दौरान वैक्सीनेशन को लेकर बेहतरीन सेवाएँ एवं व्यवस्था देने पर दिव्य ब्रह्म सेवा संस्थान के संयोजक अंतिम शंकर शुक्ला का आभार मानते हुए उन्हें सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह के दौरान दाऊदी बोहरा समाज की ओर से समाज के ट्रेजरर आबिद हुसैन ने अपर कलेक्टर राजेश राठौर, एडिशनल एसपी प्रशांत चौबे, गांधीनगर थाना प्रभारी संतोष यादव एवं दिव्य ब्रह्म सेवा संस्थान के संयोजक अंतिम शंकर शुक्ला का आभार मानते हुए कहा कि लॉकडाउन समाप्ति के बाद पूरे जिले में अनलॉक की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। ऐसे में क्षेत्र के बोहरा समाज के सभी व्यापारी कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए ही काम करेंगे।
हर कर्म अपना करेंगे, हर कर्म अपना करेंगे, ऐ वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे, ऐ वतन तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे, ऐ वतन तेरे लिए।
हाँ तो वाकई में सम्मान का हकदार जो दाऊदी बोहरा समाज यहाँ गांधीनगर का है, लगभग साढ़े तीन सौ लोग हैं जो एलिजिबल है प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग वैक्सीनेशन के। और बड़े खुशी के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ इन लोगों के उत्साह की वजह से, इन लोगों के सकारात्मकता की वजह से सारे के सारे लोग वैक्सीनेटेड हो गए हैं। तो ये सभी लोगों के लिए, बाकी समाज के लोगों के लिए भी एक प्रेरणा का स्रोत है। साथ ही साथ आज चर्चा में भी मुझे इन्होंने बताया कि सर दाऊदी बोहरा समाज जो आज से अनलॉक हुआ है पार्शली, उसमें बिना कोविड प्रोटोकॉल के कोई व्यापार नहीं करेगा। तो अगर इस तरीके की हम लोग ठान ले तो कोरोना को हम निश्चित रूप से हरा सकते हैं। तो मैं इन सभी लोगों के लिए आज यहाँ उपस्थित हुआ था और मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
सर
हाँ कि एक तो यहाँ पे बोहरा समाज ने बहुत अच्छा काम किया है और इन्होंने वैक्सीनेशन पे हंड्रेड परसेंट फोकस करके और समाज का पूरा वैक्सीनेशन गांधीनगर का जो है उसको कराया है। ऐसे ही सबको आगे आना होगा, सबको वैक्सीनेशन की तरफ आगे बढ़ के अपना कोरोना कंट्रोल की तरफ अपना योगदान देना होगा, क्योंकि वैक्सीन ही अंतिम हथियार है जिसके थ्रू हम समाज को, अपने देश को कोरोना की महामारी से बाहर ला सकते हैं। जैसा कि आपने कहा कि आज से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई है। अनलॉक की प्रक्रिया में आज बहुत ही नॉमिनल रिस्ट्रिक्शन खोले गए हैं और जैसा कि उम्मीद थी कि लोग पूरा ऑर्डर नहीं पढ़ते हैं और उसके बाद लापरवाही या कमियां करेंगे, तो वो सुबह देखने को मिली, जिसको हम लोगों ने अभी पहले फेज में सिर्फ समझाइश दी है, क्योंकि गलती होना लाजमी है। अगर आदमी नया आदेश निकला, रात को नहीं पढ़ पाए लोग, पूरा नहीं पढ़े या गलत इंटरप्रिटेशन कर लिया, ऐसे लोगों को समझाइश दी गई है। अब सेकंड फेज में जो गलती करते, मतलब रिपीट करते दिखेंगे, उन पर फिर सख्ती से कार्रवाई होगी, एफ I R होगी, एक सौ अठासी में गिरफ्तारियाँ भी होंगी।
सर लॉकडाउन और कोरोना कर्फ्यू में आप लोगों ने बहुत सेवाएं दी और इसलिए आज बोहरा समाज ने आपके यहाँ सम्मान किया, इसको लेकर क्या कहना चाहेंगे?
क्योंकि ये बोहरा समाज का बड़प्पन है। हम लोगों ने तो अपनी ड्यूटीज़ की हैं जो कि हमें शासन ने निर्धारित कर रखी हैं, लेकिन उसको आप लोगों ने रिकॉग्नाइज़ किया, इसके लिए हम लोग आभारी हैं और निश्चित तौर पर ये हमारे लिए एक आगे और अच्छा काम करने के लिए प्रेरणा देगा।
सर तीसरी चुनौती के लिए शहर अभी से तैयार कर रहे हैं तो किस प्रकार की चुनौतियाँ आ सकती है कि?
अगर वैक्सीनेशन की जो गति चल रही है अपने यहाँ, जिस प्रकार से सेकेंड वेव गई है और हम सब अगर सोशल डिस्टेंसिंग और कोरोना की जो गाइडलाइन है, प्रोटोकॉल है, मास्क लगाना, हाथ को सैनिटाइज करना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन, तीन चीज़ें हैं। इन तीन का अगर हम पालन करेंगे तो कोई वेव नहीं आएगी और हम सब कोरोना से मुक्त होकर एक स्वस्थ समाज की तरफ आगे बढ़ेंगे।
सम्मान नहीं है ये आप सभी लोगों का और सभी जनप्रतिनिधि जितने मेहनत कर रहे हैं, सभी अधिकारी जो मेहनत कर रहे हैं, उन लोगों का सम्मान है। हम लोगों ने सिर्फ अपना कर्तव्य निभाया है। जैसे हैजे की और पोलियो की वैक्सीन आई है, उसी प्रकार से कोरोना की वैक्सीन आई है। हम इससे भी लड़ेंगे, जीतेंगे, लेकिन हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन कराने के बाद, जिसमें हमारे बोहरा समाज ने विशेष योगदान दिया है। फोर्टी फाइव प्लस वालों में हम लोग हंड्रेड परसेंट के करीब पहुँच गए हैं, जिसमें सिर्फ जो कोविड पेशेंट थे वही बचे हैं, बाकी अट्ठारह प्लस में हम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट पे पहुँच चुके हैं। तो आज हमने ये निर्णय लिया है कि हंड्रेड परसेंट हमें करवाना है पूरे क्षेत्र में, और शासन की गाइडलाइन का पालन करते हुए बहुत ही बढ़िया तरीके से वैक्सीनेशन का कार्य चल रहा है।
आपका नाम और।
अंतिम शंकर शुक्ला, संचालक दिव्य ब्रह्म सेवा संस्थान।
का हमारी कोशिश थी वैक्सीनेशन हंड्रेड परसेंट कराने की। अब उसमें हमको साथ मिला सर का अंतिम भैया का तो लगभग हम नाइन्टी फाइव परसेंट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं।
अंतिम भैया।
आज के दिन में हमारा हंड्रेड परसेंट हमारा जो मोहल्ला है वो पूरा वैक्सीनेटेड हो चुका होगा। अब जो कोशिश करेंगे अदर जो हमारे टच में लोग हैं उनको हम इनकरेज करें और उनको भी वैक्सीनेट कराएँ। मोटू हमारा यही है, वो बिल्कुल हम लोग मिशन हमारा, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा होगा वैक्सीनेट हमारी तरफ से अगर हम इनकरेज कर सकते हैं लोगों को करेंगे, वो सर का साथ है ही।
और बिल्कुल
आज कुछ शासकीय अधिकारियों का भी सम्मान आपने किया है, क्या उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे?
आज सम्मान किस प्रकार का सम्मान किया गया?
सम्मान एडिशनल एसपी सर थे, एसडीएम अपर कलेक्टर सर, टीआई थाना गांधीनगर थे। लोगों का भी हमें बहुत सपोर्ट रहा लॉकडाउन में भी, कर्फ्यू में भी, और बिल्कुल उन लोगों का जो भी उनकी सेवा के लिए, उनकी जो भी कोरोना से लड़ाई में उनकी सेवा है, उनके लिए हमने सम्मान करा।
उनके आभारी हैं।
सर का भी सम्मान करा, दिव्य ब्रह्म सेवा संस्था के अध्यक्ष हैं, साथ दिया हमारा वैक्सीनेशन में, इनका भी हमने आज सम्मान करा, इनका आभार व्यक्त करा। और आगे भी हम ऐसे ही हमारा साथ देते रहें और हम भी काम करते रहें आपके साथ में, इन लोगों के साथ में, बस यही आशा करते।